प्रतेक भासायाम, विशिस्ट ध्वनेया, सरचना, सब्दा वली, चासन्ती, भासायाम, एउविधम, वैसिस्टियम, सूचियन्तियत तो इसका एंस्वर जैगर D के साथ में भासा एक ब्यवस्तता वर्तते, भासा एक प्रकार की ब्यवस्ता है कि मात्री भाषा का अध्यन किया जाए यही सिक्षा का अधिकार है प्रतेग चात्र का क्योंकि जो हमारी मात्री भाषा होती है वो सबसे ज़्यादा important है अगर किसी भी option में आपको मात्री भाषा मिले तो उसी में लगाना है आपको विद्याले, सिछडे, प्रथम भाषय अध्यनम सेयात तो मात्री भासा या अथ्वा प्रांती भासा या सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि वहां की बोली जाने वाली भासा और मात्री भासा क्योंकि विद्याले के सिच्छार में पहली भासा का अध्यन मात्री भासा ही करानी चाहिए और यह सब आपको पता यह सबसे जादा इंपॉर्टेंट होगा नेक्स्ट है हमारा भासा याम सिच्छडे या क्रेंदम भवती भासा का सिच्छड का क्रेंद होता है बालक और सारे option में आप देख लीजेगे अगर बालक है ना तो सबसे जादा जो positive answer वह बालक के साथ ही जाएगा सिख्छा का समाज में जो आपचारिक साधन है brought up के बच्चा तरह-तरह की चीजे सीखता है ठीक है एक चीज़ और बता दें आपको जो important question है पिछले साल है वही मैं करवा रही हूँ ठीक है रचनात्मक सिछडेन अभी प्राया अस्ती ठीक है तो जो है आपको देखना है कि रचनात्मक जो सिछड का अभी प्राय क्या होता है आप बताईए तो इसका answer C के साथ जाएगा छात् सिछड से प्राचीना प्रणाली अस्ती संस्कित का जो सिछड है वो प्राचीन प्रणाली है उपिक्त सर्वा प्रण लेया ठीक है प्रत्यक्ष विधिवी पार्थ पुस्तक विधिवी पार्थ साला विधिवी ठीक है तो ये सारी ही जो है सिक्षा देनी की जो संस्कित की प्रडाली है नेक्स्ट है हमारा व्याकरण सिच्छा से या नूनता रीती वर्थते तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो आगमन और निगमन की रीती ठीक है आगमन और निगमन बिधी जो है यही व्याकरण सिच्छा की सबसे निउनतम रीती जो है मतलब कह सकते है सबस से ज़्यादा साहय कौन होता है अभिने वो गोस्टी चिंतना अच्छा इसको एक बार अच्छे से देखते चलिएगा तो आने के चांसे बहुत ज़्यादा है नेक्स्ट है हमारा ब्याकरण सिच्छन सम्मंद युक्ति युकम परिदिश्यम किम ठीक है तो इसका भी जो हमार एंस्वर जाएगा आप लोग बताए क्या जाएगा जाएगा हमारा डी के साथ में ब्याकरण नेमानम सिद्ध यर्थ लेखन कोसला अभ्यासा है यु समाचीना उपाया ठीक है संस्कीत का कुश्चन अब तभी कर पाएंगे जब उसका संदिविच्छेत करके उसका अर्थ निकाल पाएंगे कुछ important question जो एक नजर में आपको देखना है इसके बाद हम फिर question कराएंगे लेखन कोसला से विधी अस्ति मान्टेसरी विधी अच्छर सब्द सरूपस सि ग्यान अस्मिन कोसले लेखन कोसले कथा विधी अस्ति कोसले पढ़ने की जो कुसलता होती है उसक पद पद थी भासला कोसला से क्रमसा चरणानी तो भासा कोसल का क्रमसा चरण होता है स्रवण भासलम पठनम लेखनम इसको बहुत अच्छे से देख लीजिएगा दोनी बिग्यान का जो सम्मंद का कोसल होता है वो होता है स्रवण भासल से ठीक है दूसरा जो है क्या कहते ब पढ़ो और उसका अर्थ ग्रहन करो ठीक है नेक्स्ट कुश्चिन की तरब अगर हम बढ़ते हैं तो मुख्यता भासा सिछड़ से सम्मंधा केंसा अस्ती ठीक है मुख्य रूप से भासा सिछड़ के सम्मंध में कौन किसके साथ है किसका बताइए ग्यान का होगा ना ग्याना जो है कौसल है वो चार है ठीक है चार होते हैं मुख्य रूप से मुख्य रूप से संस्कित भासा का सिछड़ क्या होना चाहिए संस्कित भासा या दच्छता ठीक है यह most important question था स्रवण कौसलस से बला घाता इतिकता प्रयोक्ते द्रिश्यते ठीक है मौख्य का अभ्यक्ति भासा इसका जो है बला घाता इतिकता प्रयोक्ते द्रिश्यते इसका मौख्यक अभ्यक्ति करना ठीक है next question है हमारा ध्यान से देखिए सारे question सतत व्यापक मुल्याकन इतियन संबंधा व्यापक इति संकल्पना चात्र से बुद्धि विकासत गरते पच्छम विवुडोदी तो यह होगा सैच्छुडिक सह सैच्छुडिकियों ठीक है यह question आया था पिछली बार में तो एक बार देख लीजिएगा अगर मैं सबका अर्थ बताते चलूँगी तो विडियो बहुत बड़ा हो जाएगा कस्यापी जनस से विसिस्ट छमता नाम कौसला नाम यता संगीत विग्यान और सद इत्यादिराम रचनात्मक अनवेस्टू मापितुम किता परिक्षा किम कत्यते तो अभिवित्ती परिक्षा एप्टिटूट टेस्ट होता है जिसमें छमता कुसलता संगीत विग्यान और स सब चीज की परिच्छा ली जाती है निमने लिखेतु की समाविस्टी कच्छा जो होती है उसमें देखिए सहान उबूती भी होती है सहयोग भी होता है सहिकारिता भी होता है लेकिन सहान उबूती सिंपैथी नहीं होती है तो समावीषिक अच्छा में हमेसा याद रखिएगा सिम्पैथी नहीं होती है यानि सहानुभूती नहीं होती है एका सिक्ष का चित्रेड सहग्रिय सिद्रश्यो वर्ने सल लगना चित्रेपिता पाक सालायाम पाक क्रियाम सल लगना माता संगना कश्य सहयानी कारिय सल लगना पुत्राचा सीवन पक्रियाम लगना अध्यापका हा चित्रद्वारा की मिस्पस्टी करतुतु मिती तो लिंग स संबंध पूर अधरनम मतलब पूर जो अनुमान जो की जाता है उसका उनमूलन करना ठीक है बिभिन बिश्यानाम ग्यानस सिकरते विद्यार्थिना मात्री भाशायाम उप्योगा एंस्वर जाएगा ग्यान प्राप्तों सहायम करिश्यती ठीक है तो ग्यान प्राप्त में सहा करता है ठीक है अगर आप देखिए अर्थ निकाल लीजिए तो उसी से आप देख लीजिए यह सारे आप्शन आपको वैसे भी गलत लगेंगे और यह सही लगेगा शिक्षिका कच्छायां इस्थितानां वस्तुनांक नामानी करगत पटिदायां लिखित्वा वस्तुनां उ उपरी अरोपिया ती यूसा तो इसका उप्शन जाएगा जो है सी के साथ में कच्छा यां वातारम मुदित पठन सामागरी में करोती चीक हैं अगर इसका निकालेंगे आप तो बहुत सारी लोग ईवियस में लगा देंगे लेकिन याद रखिएगा यही हमें समझना होता है कि घुमा के कोश्चन दिया है यहां पर ऑप्शन सी के साथ जाएगा नेक्स्ट है हमारा प्रोडक्टिव जो है उकवली मतलब कि उत्पादक सब्तावली सन्निवेशियती तो संभाशन समय लेखन समय चाप्रयुक्तान सब्दान चीक है नेक्स्ट कोश्चन की तरह अगर हम बढ़ेंगे तो उसके पहले एक चीज़ बता दें कि यह जो कोश्चन है यह कोश्चन पिछली बार जो है नौ जनौरी को यह पेपर आया यह जो कोश्चन था आया था मोस्ट इंपोर्टन है और यह उत्पादक सब्तावली एक बार द पहला आप्शन जाएगा उपस्थित विस्यो परी विचार आडाम संगर उपस्थापनम चा ठीक है और अगर आप देखिए जो है एक एक चीज़ का अगर मैं अभी अर्थ निकाल के आपको समझाऊंगी तो नो डाउट आपको बहुत अच्छे समझ में आगे लेकिन सीर्शक सहितम समुचितम उत्तरम अन्वेस्टम निदिश्टा पूर्वम यूते समग्रेया स्वरूप विस्वे किंचित प्रस्टुम इच्छाथ इदम किम चात्रा सक्री रूपेड समग्रेया संदर्भे पूर अरुमान प्रक्रियायां ठीक है वही कोश्यन है पूरी अ से बेन स्टॉमिंग की बात कर रहा है तो यहां पे जो है विचार मंथन जो है हमेशा देखिए गर बिसय के भाव से सरजनात्मक विधी होती है वो मोस्ट इंपर्टिंट होती है ठीक है भासा बोध का नाम आद्य करतब्यम ठीक है इसको देखिए आप आप लोग जो है एक प्रदानम ठीक है ब्याकरण की कल्पना का विरुनत तभी हो सकता है जब आप उसका अभ्यास करेंगे ठीक है और उसकी भासा आपको मतलब की जो हमारी संस्कृत भासा है वो प्रॉपर आपको आनी चाहिए ग्रीकारस से मुख्योदेश यो अस्ति ग्रीकार का जो प्रिहास करना यह ग्रीकारे देने का मुख्योदेश यह होता है ताकि वो चीज़े अच्छे से कंथर्ष्ट हो जाए और वो चीज़े कभी भी दिमाग से स्किप ना हो स्रावण कौसल विकास आर्थम काहुत्मा मारगा ठीक है तो यह एंस्वर जाएगा पहले के साथ में विद्याले से विभिने कारेकरवेशु भासाए स्रौणा से अऊसरा अगर जो है इस प्रकार का जो मारग होता है आप देखिए जो विध्याले के विभिने विभिने प्रकार के जो कारỉकरम होते हैं उस पर भाग लेगा तो जाहिर सी बात है उसके स्रौण की कुषलता सिरसक का मुख्य संबन्द किस से होता है बागी तो परे वगेरा बात्र भुगयर है वो तो ठीक है नेक्स्ट है हमारा बला नाम निसुलक आवस्यक सिक्षा अधिकार अधिनियम अनुसारम 2009 सिक्षा स्वरूपम की हक भवेत तो छात्रा नुकूलम गतिभिती अनुशन धान प्रदर्शन द्वारा सिक्षणम तो सब को पता है कि जो है छे से चौदा साल की जो आई थी सिक्ष कि बालक को बालिका हो या बालक को निसुलक सिक्षा का अधिकार दिया जाए वदिनयम 2000 में छात्रा की अनुकूल गतिभिती के उपर था ये ठीक है तो उनकी ताकि उनकी सिक्षा में अच्छे प्रदर्शन हो सके क्योंकि जो है अगर जो सिक्षा है वो निसुलक रहेगी तो जाहिर सी बात है कि छात्र के लिए अनकूल भी रहेगी और वो जो है जीवन में कुछ अच्छा कर भी आएंगे क्योंकि बहुत सारे बच्चे बीना पैसे के पढ़ नहीं पाते हैं कि दिसा प्रशना छात्र चिंतन कोशलम ना उन्यति किस प्रकार का प्रशन छात्र के चिंतन कोशल की उन्यति नहीं करता है केवल पाठिवस्तु पठना आधारिता प्रशना यानि जो पाठिवस्तु पे पढ़ने के आधारित प्रशन होते हैं उससे कभी भी छात्र का चिंतन कोशल जो होता है उसकी उन्यति नहीं हो सकती है ठीक है तो अगर अर्थ आप तीक है अगर जो है एक बार आप अर्थ निकालेंगे ना तो एंस्वर देखिए आप खुद ही निकाल लेंगे जो है हिंदी जैसे कोश्चन है सीडीपी है वैसे संस्कित कभी कोश्चन होता बस आपको थोड़ा सा जो है विभक्ति कारक बगेरा पढ़ना है और उसके बाद अर्थ निकालना है बस और कुछ नहीं कविता पाठनम क्रियते कविता का पाठ किया जाता है विचार नाम बोधार्थम आनंद अनुभूर्थयम चा की देखिए कविता का पाठ हम क्यों करते हमें आनंद की अनुभूती होती है ठीक है विचारों की जो है देखिए कविता हम कर सकते हैं तभी न जब हमारे अंदर विचार होगा हमारे अंदर भाव उठेंगे ठीक है और लोगों को क्या होगा आनन्द की प्राप्ति होगी ठीक है सुंदरी एकस से अभ्यास कार्यास से नियोजितम कृतिवति यस्मिन साप्रतिक पर्चम सबद से लोपम कृतिवति एतत अभ्यास कार्यम अस्ती रिक्तस्थान की पूर्ती जो परिच्छा होती है रिक्तस्थान की पूर्ती परिच्छा उसी की बात यहां पे कर रहा है कि बीच में जो है सब्द लोप हो जाता है तो उसमें भरना पड़ता है तो रिक्तस्थान की पूर्ती वाले ही कोश्चन ह हुए यहां पर अगर हम next question की बात करते हैं तो एक बात बता दें आपको ऐसे ही आपको बड़े question देखने को मिलेगा लेकिन आपके पास time कम होगो तो जल्दी से पढ़के उसका आपको answer करना पड़ेगा तो निदानात्मक जो होता है न बहुत जादा ही जो है कहते है पॉस्ट्री इनर्जी लेके आता है तो जहां पर यह चीज हो अगर सिक्षण की बात की जा रही हो तो उस पर option लगाईएगा तो हमेशा सही होगा आपको सहज रूपेन भाषा अधिगानम संदर्व महत्पूर्णम अस्ति सहज रूप से भाषा अधिगमन का जो संदर्व महत्पूर्ण होता है बताए किसके साथ जाएगा यह answer कथन सैल्लया अपेच्छेया अर्थे सपस्टी करनम ठीक है और यह जो सारे question इसको अच्छे से एक क्योंकि यह पुराने question है और संस्कित के question बहुत जादा बनाते नहीं है तो यही question उठा के देते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को like करिएगा चैनल को subscribe करिएगा कोई comment हो तो please confusion हो तो comment box में जरूर करके बताएगा thank you so much मिलेंगे next video